एक एकड़ की तीसरी साल में तीन लाख रुपए कम से कम है अब वो है, है जितनी भी होगी।
अगर बात करें तीन लाख रुपए तो है ही है।
कम से कम इस साल में।
ठीक है। अपनी किस रेट में सेल हो रहा है?
अपनी अभी 91 में सेल हुआ है इक्यानवे रुपये किलो में खेत में सेल हुआ है।
इक्यानवे रुपए किलो में आपने यहीं से दे दिया। ठीक है इसमें तुड़ाई अपनी है या अगला तोड़ के लेके जाए?
तुड़ाई तुड़ाई अपनी है और सब पैकिंग वगैरह सारा काम अगले का है। ये जी मेहनत करो काम करेंगे तो बढ़िया कामयाब है।
ठीक है। हम्म
कुएँ की जगह में कामयाब है। जहाँ अपने किन्नू वगैरह जो खट्टा फल है वो तो नहर का पानी चाहिए।
ठीक है।
इसमें मतलब कुएँ का पानी बढ़िया सक्सेस है।
ठीक।
ये हमने कोई खास नहीं किया लगभग ये नेचुरल चल रहा है।
हम्म
ना फालतू कोई दवाई डाली है ना कोई कुछ और किया है।
हम्म।
कोई सिर्फ़ ज़्यादा से ज़्यादा गोबरी खाद का यूज़ किया है।
क्या है अपना? ठीक है ऑर्गेनिक बाग
फ्रूट साइज़ 470 ग्राम साठ ग्राम तक मैक्सिमम है।
मैक्सिमम में है। औसतन बात करें तो लगभग 200 ग्राम से ऊपर है।
दो सौ ग्राम से लेकर साढ़े चार सौ ग्राम तक फ़िलहाल फ्रूट है इसमें।
किसान भाइयों नमस्कार आदाब प्रणाम।
ठीक है।
मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आप देख रहे हो आपका मनपसंद यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज Agricultureexpert. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको दिखाएंगे अनार की खेती। जी हाँ दोस्तों, मेरे पीछे जो आप अनार से लथपथ बगीचा देख पा रहे हैं, इसको कब लगाया गया, किस विधि से लगा रखा है और बहुत से ऐसे भी अनार के किसान आपने देखे होंगे जो कि अनार लगाकर रो रहे हैं। उनमें कमी क्या रही वो भी आपको बताएंगे कि कैसे वो सक्सेस हो सकते हैं, किस चीज़ का ध्यान रखना है। ये जो एक छोटा सा पौधा है, हालांकि लगाए हुए मात्र तीन साढ़े तीन साल हुए हैं, तो क्या कुछ खास इन्होंने किया वो चीज़ देखने लायक है। जितने भी अनार किसान इसको देखें, वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना ताकि आपके जो काम की चीज़ है वो आप इसमें से निकाल सको। राम राम जी।
राम राम जी राम राम। राम सभी भाइयों को मेरा राम राम। मैं रणधीर सिंह गांव खेड़ी जिला सिरसा हरियाणा का निवासी हूँ।
अपना ये जो बाग है ये कहाँ पे है?
ये बाग अपना बीड़ भादरा के राजस्थान हनुमानगढ़ में है।
राजस्थान में है।
हाँ।
कितनी दूरी में लगा रखा है आपने?
ये आपने जी आठ पाँच एकड़ में लगा रखा है।
पाँच एकड़ में लगा रखा है।
हम्म।
और कितनी डिस्टेंस पे लगा रखे हैं पौधे?
ये लाइन से लाइन की दूरी तेरह फीट है और पौधे से पौधे की दूरी सात फीट है।
हम्म। कितने पौधे लगे एक एकड़ में अपने?
एक एकड़ में ये मान के चलो बाईस सौ प्लांट है अपने पाँच एकड़ में।
पाँच एकड़ में बाईस सौ प्लांट है।
हम्म हम्म।
और ड्रिप पे कर रखा आपने सारा?
पूरा कंप्लीट ड्रिप पे है।
बहुत से किसान ऐसे भी हैं जो नाली बना करके यानी फ्लड इरिगेशन से करते हैं और आपने ड्रिप पे किया है, इसका क्या फ़ायदा है एक तो ये बताओ।
ये जो पौधा है ना एक झाड़नुमा पौधा है इसको सबसे कम पानी की ज़रूरत है।
हम्म हम्म ठीक है
अगर आप इसको नाली बना के बनाए लें तो ये सक्सेस नहीं है क्योंकि इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा लगती है और ड्रिप विधि में ना पानी की मात्रा बहुत कम लगती है और पानी इसको बहुत ही कम पानी चाहिए।
ठीक है ठीक हम्म ठीक है। यानी जैसे मैं राजस्थान से हूँ तो राजस्थानी क्षेत्र में जहाँ पानी की कमी है वहाँ इसको लगाना चाहिए तो कामयाब है।
हाँ बहुत बहुत बढ़िया कामयाब है जी बहुत अच्छा सक्सेस है।
ठीक है। इसको नहर का पानी चाहिए या ट्यूबवेल के पानी से भी हो सकता?
इसका नहर का हो तो नहर का नहीं ट्यूबवेल का पानी भी बढ़िया कामयाब है इसमें।
आमतौर पे किसान क्या करता है, बागवानी लगाता है तो सबसे पहले देखता है पौधे कहाँ से खरीदे और कौन सी वैरायटी के खरीदे। तो अपनी क्लाइमेट की मैं अगर बात करूँ अकॉर्डिंग टू आवर क्लाइमेट कौन सी वैरायटी लगानी चाहिए और पौधे कहाँ से ले वो थोड़ा बताएं।
अच्छी कंपनी के पौधे लो और टिश्यू कल्चर के जहाँ तक हो सके टिश्यू कल्चर के प्लांट लो हाँ, कैडला कंपनी है जैन है एबीसी है इनमें से अपनी चॉइस करके बढ़िया पौधे लो और भगवा सिंदूरी वैरायटी अपने बढ़िया सक्सेस है।
हम्म हम्म हम्म।
तीसरी साल का कंप्लीट हो चुका है और ये दूसरी दूसरी हार्वेस्टिंग है इसकी।
तीन साल पूरे हो गए। मतलब पिछले साल भी फल दिया इसने।
पिछले साल भी इसने फल दिया था। ये मान के चलो तो चार लाख रुपए सारा खर्चा आ जाएगा लेबर का इसमें जो भी दवाई पानी का है और है चार लाख रुपए खर्चा आ जाएगा पाँच एकड़ का।
हम्म। पूरे पाँच एकड़ का। अच्छा एक थोड़ी सी ये भी किसान भाइयों में धारणा होती है अक्सर किसान क्या करता है कि किसी के खेत में गया और वहाँ जैसे घास फूस ज़्यादा हुआ है ना यार क्या ही खेती है
नहीं इसमें घास रखना बहुत ज़रूरी है।
ठीक है। मतलब ये चीज़ देखने में आप दूसरा आदमी आएगा तो उसको लगेगा यार मतलब इतना लग रहा है यार फिर भी संवार को रखा है इसको।
हाँ ये घास इसके लिए ज़रूरी है कि नीचे की ह्यूमिडिटी ना बढ़े और टेम्परेचर ज़मीन का ना बढ़े।
ठीक है। हम्म। हम्म।
घास रहेगा तो ज़मीन ठंडी रहेगी टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा।
हम्म। ठीक है।
अगर वैसे आपने पूरा इसको क्लीन कर दिया तो ज़मीन का टेम्परेचर बढ़ेगा जो पौधे पे और फल पे इसका बहुत असर रहेगा नेगेटिव असर डालेगा।
हम्म। ठीक है। नेगेटिव असर डालेगा वो। ठीक है।
अब आप नरमे की फ़सल देख लो गंवार की देख लो अरे ये आपके सामने खड़ी है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। मतलब वो एक ऐसी खेती है जो पचास हज़ार रुपये किला भी नहीं दे रही अपने को और ये अपना तीन लाख रुपए का जा रहा है।
नहीं दे रही जी तीन लाख रुपये जा रहे हैं।
ठीक है। अगर किसान भाई अनार की बागवानी करना चाहिए तो इसके पौधे कब लगाने चाहिए?
इसके पौधे जी जुलाई से लेके और अगस्त सितंबर अक्टूबर कभी लगाओ।
ठीक है।
हम्म।
मानसून काल के दौरान।
मानसून काल के या फिर फरवरी में फरवरी से अप्रैल के बीच में लगाओ।
ठीक है।
हम्म हम्म।
और कोई इसके मतलब अनार की खेती में आपको तीन साल हो गए इसमें ऐसी कोई खास चीज़ भी कोई रोग या कीट ऐसा कुछ आया हो?
फ़िलहाल तो कुछ नहीं है जी अभी तक तो।
हम्म।
और वो जो सामान्य जो लट हैं और हैं वो तो देखो हर फ़सल में आती हैं उसका हाँ वो तो चलता ही रहा क्यों अपना जो क्लाइमेट है ना ये नरमे का और का इसकी वजह से थोड़ा फालतू अगर राजस्थान क्षेत्र में जाएँ तो ये भी नहीं आएगा।
भाई नॉर्मल कीड़ा है वो चलता रहता है। हम्म। हम्म। जैसलमेर बाड़मेर उस साइड।
बिल्कुल यहाँ से ऐसा अभी निकलेंगे ना आप तो बहुत दिन रात का फ़र्क हो जाएगा।
हम्म। ठीक है।
हम्म
अच्छा एक अनार के अंदर दिक्कत आती है फल फटने की मतलब जब पकाओ पे आता है तो वो चटक जाता है तो उसके लिए आपने कुछ डाला हो या ऐसा कुछ?
हम्म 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 हम्म। इसमें वैसे तो कुछ डाला नहीं है बोरॉन कैल्शियम की थोड़ी स्प्रे की मात्रा देनी पड़ती है।
तो खुराक पूरी दे।
खुराक खुराक देनी पड़ती है और कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है।
कैल्शियम बोरॉन ज़रूरी है टाइम से सबसे बड़ी।
अच्छा एक अनार का रंग जो है अपना बहुत शानदार है मतलब एकदम साइन भी अच्छी है एकदम रेड कलर में है।
हम्म हम्म।
इसके लिए मतलब कुछ स्प्रे वगैरह या फिर नेचुरल है?
स्प्रे कुछ नहीं है जी नेचुरल है जी।
एकदम नेचुरल है। ठीक है।
हम्म हम्म।
अगर किसान भाई अनार की खेती करना चाहे तो आप क्या कहना चाहोगे? सक्सेस है?
पूरी सक्सेस है जी मेहनत करने वाला हो तो।
ठीक है।
लगा के अगर किसी छोड़ दिया किसी के भरोसे तो नहीं है जी।
भाई लेबर के भरोसे रहेगा तो मुश्किल है।
हाँ तो नहीं है वो नहीं तो नहीं है जी।
ठीक है।
हाँ।
मोटा मोटी अगर मैं ये जानना चाहूँ आपसे भी किसान अगर लगाने की सोचे अनार की खेती और एक अपने जो मोटी खेती करते हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
वो फ़ायदेमंद है जी। रेतले इलाके में तो खास कर कामयाब है ये।
पानी लगता भी नहीं।
यहाँ से भी ज़्यादा कामयाब है।